Retro Studies में आप सभी का स्वागत है। आज हम क्लास नाइन्थ के beehive बुक से The little girl स्टोरी पढ़ेंगे, तो आइए स्टार्ट करते हैं। ये स्टोरी एक छोटी सी लड़की जिसका नाम केजिया है उससे रिलेटेड है। वो अपने पिताजी, माँ और दादी माँ के साथ रहा करती थी। उसके साथ सबसे बड़ा कंडीशन ये था कि वो अपने पिताजी के नाम से ही डरती थी, हमेशा अपने फादर को अवॉइड करती थी और वो सबसे ज्यादा कंफर्टेबल तब फील करती थी जब वो देखती थी कि उसके पिताजी ऑफिस के लिए निकल रहे हैं घर से। वो इतनी सहमी रहती थी अपने पिताजी के सामने, अगर कोई भी बात बोला जाता था या पूछा जाता था उससे तो वो हकलाने लगती थी। उसके पिता इससे रूडली बिहेव करते थे और हार्श बिहेव करते थे। क्योंकि जो इसकी ग्रैंड मदर थी केजिया की, वो उसको थोड़ा बहुत समझती थी और अपने बच्चों को भी समझते थे। मतलब केजिया की ग्रैंड मदर केजिया के माँ बाप को अच्छे तरीके से समझते थे, इसलिए वो हमेशा केजिया को इनकरेज करते थे कि तुम ड्राइंग रूम में जाओ और अपने पेरेंट्स के साथ बैठ के कुछ बातें करो, क्या पता बातें करने से चीजें सही हो जाए। और असल जिंदगी में भी हम देखें तो बहुत सारी दुविधाएं खत्म हो जाती हैं, रंजिशें खत्म हो जाती हैं जब हम उस इंसान से बात करना चाहते हैं या फिर बात करते हैं और उसे सुनते हैं, समझते हैं। ग्रैंड मदर इतना उसको इनकरेज करती हैं कि वो फाइनली रेडी हो जाती है कि हाँ चलो ठीक है जाना चाहिए, लेकिन वहां पे जाती है तो उसके प्रति किसी प्रकार का कोई आकर्षण उसके माँ बाप के द्वारा उसे दिखाई नहीं देता है। एक दिन क्या होता है कि केजिया की ग्रैंड मदर जो है वो केजिया को सजेस्ट करती हैं कि ऐसा करो कि एक पिन कुशन अपने पिताजी के लिए बनाओ, क्योंकि उनका बर्थडे आने वाला था। और ठीक उसी प्रकार से जिस तरीके से केजिया की ग्रैंड मदर ने उसे बोला होता है कि इस तरीके का चाहो तो तुम बना सकती हो, तो केजिया स्टिच करके तीन साइड का पिन कुशन केसिंग रेडी करती है। लेकिन कुशन तैयार करने से कुछ नहीं होने वाला था, उसको चाहिए था कि उस कुशन के अंदर कुछ भरा जाए। और इसके वजह से वो अपनी मम्मी के रूम में जाती है और जो सिक्स नंबर बेड टेबल रहता है वहां पे उसे बहुत सारे पेपर्स दिखाई देते हैं। उसके बाद वो पेपर को छोटे-छोटे पीस में फाड़ के उस पिन कुशन के अंदर भर देती है और उसके बाद उस कुशन के चारों तरफ से उसे सिल देती है। उसको ये पता नहीं होता है कि वो जो पेपर फाड़ के उस कुशन के अंदर डाली है वो पेपर बहुत इंपॉर्टेंट पेपर था, जो कि उसके पिताजी ने पोर्ट अथॉरिटी के लिए जो स्पीच रेडी किया था उसमें लिखा हुआ था। बाद में वो अपना ये मिस्टेक एक्सेप्ट करती है और वो रीजन बताती है कि आखिर में क्या कारण था जिसके वजह से उसे ऐसा करना पड़ा। क्योंकि एक समय ऐसा आया कि जब केजिया के पिताजी को उस पेपर की जरूरत पड़ी तो उसे कहीं नहीं मिल रहा था और फाइनली ये पकड़ी गई थी और तब ये बताती है किस कारण, क्योंकि वो बच्ची थी, उसके मन के अंदर अपने पिता के लिए एक अलग स्नेह था कि वो अपने पिताजी के बर्थडे पे जो चीज बनाई है वो गिफ्ट करेगी, लेकिन उसको आइडिया नहीं होता है कि वो जो पेपर है वो बहुत इंपॉर्टेंट पेपर उसके पिताजी का है। और इसके वजह से वो करती है और उसके लिए डांट भी सुनती है और बाद में वो अपना रीजन भी बताती है। लेकिन जब उसके पिताजी उससे ये सारी चीजें पूछ रहे थे और वो जो रीजन बता रही थी उस रीजन को वो सुनने के लिए ते-, तैयार नहीं थे और बहुत ज्यादा गुस्सा थे। और गुस्सा इतने हद तक बढ़ गया कि वो एक स्टिक लिए और उसके हथेली पे उस स्टिक से पनिश किए। क्योंकि पिट जाने के बाद केजिया समझ नहीं पाई कि आखिर में उससे पनिशमेंट क्यों मिला, जबकि वो अपना मिस्टेक एक्सेप्ट कर ली थी। और पनिशमेंट पाने के बाद वो बहुत गुस्से में थी और तब वो कहती है कि आखिर में भगवान को क्या जरूरत था फादर बनाने की। सबसे महत्वपूर्ण ये था कि एक शाम उसने मिस्टर मैकडोनाल्ड्स को देखा जो कि अपने पांच बच्चों के साथ खेल रहे थे, इंजॉय कर रहे थे। ये चीज देख के केजिया बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस्ड हो जाती है कि सब पिता ऐसे नहीं होते हैं जैसे उसके पिता हैं। वो कंक्लूड करती है कि कुछ पिता ऐसे भी होते हैं जो केयरिंग होते हैं, लविंग होते हैं, जैसे कि मिस्टर मैकडोनाल्ड को वो देखी होती है। और साथ ही साथ वो कहती है कि कुछ पिता मेरे पिता जैसे होते हैं जो कि हार्श होते हैं और रूडली बिहेव करते हैं। लेकिन जब से वो मैकडोनाल्ड को देखी है तब से अपने पिता के लिए उसका परसेप्शन चेंज हो गया होता है। एक दिन क्या हुआ कि उसकी मम्मी की तबीयत खराब हो गई और वो हॉस्पिटलाइज्ड हो गई और केजिया की ग्रैंड माँ जो थी उनको केजिया की मम्मी के साथ जाना पड़ा और पापा वैसे ऑफिस ही थे और केजिया घर में एकदम अकेली, साथ में बस था तो एक कुक था उनका। चूंकि दिन तो आसानी से उसने गुजार लिया, लेकिन रात में बहुत ज्यादा उसे दिक्कत होने लगी। आधी रात में वो बहुत तेजी से चिल्लाई और डर के मारे उठ गई और उठने के बाद रोने लगी क्योंकि वो कुछ भयानक सपना देख ली थी। जब उसकी आंख खुली तो उसने क्या देखा कि उसके पिताजी उसके बगल में आ चुके हैं और उसके पिता उसको अपने बेडरूम में कंफर्टेबली सुलाते हैं। आगे उसके पिता ये भी कहते हैं उससे कि अपने पैरों को उसके पैरों पे रगड़े ताकि थोड़ा सा उसे गर्माहट मिल सके। केजिया वो रात बहुत कंफर्टेबली और सेफली अपने पिता के साथ गुजारी और उसके बाद उसने रियलाइज किया कि उसके पिता खराब इंसान नहीं थे, क्योंकि उसे ये पता चल जाता है कि जिस तरीके से केजिया के पिता उसे प्यार करते हैं और उसकी केयर करते हैं उनका तरीका अलग है। जिस तरीके से केजिया सोचती है उस तरीके का उनका प्यार नहीं है, उनका थोड़ा अलग है। वो ये भी एहसास करती है कि चूंकि पिताजी को दिन भर घर से बाहर रह के काम करना होता है ताकि अपने फैमिली को वो बढ़िया से चला सके, फैमिली का केयर कर सके, और इतने काम के बाद वो शाम को जब घर आते हैं तो बहुत ज्यादा थक जाते हैं। अगर कोई व्यक्ति थक जाता है तो शाम को वो अपने बेटी या बेटी के साथ नहीं खेल सकता। वही चीज केजिया समझ लेती है कि उसके पिताजी भी थक हार के घर आते हैं और उनके पास इतनी एनर्जी नहीं होती है कि वो केजिया के साथ खेल सके। और फाइनली यहाँ पे आपका ये चैप्टर समाप्त होता है। Thank you for watching. Please like, share and subscribe my channel Retro Studies.